हे गाइस, देखिए आज के डेट में पता करते हैं कि सर जो Happiest Minds है वो क्यों आज इतना गिरा, बहुत ज़्यादा गिरा है। देख लीजिए बहुत ज़्यादा गिरा है सर, दस परसेंट गिरता हुआ नजर आया। बीइंग IT company लगभग कुछ ज़्यादा ही नहीं गिर गया सर। पहले तो देखेंगे तो छः महीने में गिरा ही हुआ था, ठीक है, पिछले एक सालों से तो गिरा ही हुआ था, और आज के रेट में सर जो इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली इसके पीछे का रीज़न क्या था वो समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब से कंपनी आई थोड़ा बहुत अच्छा रिटर्न निकाल के दिया, लेकिन उसके बाद से सर जो गिरावट देखने को मिला वो बहुत ज़्यादा सर, फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक का गिरावट है, वो भी टॉप लेवल से अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल चुका। तो यहाँ पर सर एक खबर देखने को मिला अशोक सुट्टा जी से के तरफ से सर, यहाँ पर बताया जा रहा है कि सर एक ब्लॉक डील हुआ है। यहाँ पर क्या डील हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं, ये डील हुआ है, बताया जा रहा है Happiest Minds, यहाँ पर बताया जा रहा है बहुत बड़ा डील हुआ है कि स्टॉक इसी वजह से गिरा। Ashok Sutta likely to seller, भाई ये जो कंपनी चलाने वाले हैं वही लोगों ने सर यहाँ पर जो है कंपनी का स्टेक बेचा है। अशोक सुट्टा जी यहाँ पर आप देख सकते हो, इन्होंने बहुत बड़े बड़े कंपनियों में काम किए हैं, जैसे विप्रो, विप्रो के साथ शायद उन्होंने माइंडट्री में काम किया था सर, माइंडट्री में, ठीक है। तो ये इनके पास काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, काफ़ी बड़े लेवल पे सर ये काम भी करते हैं। तो ये इन्होंने सर लगभग जो है बहुत बड़ा डील किया है, और वो भी दस परसेंट क्यों गिरा है रीज़न मैं आपको बताऊंगा। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि सर इसमें जो है हेवी सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिला, बहुत सारे लोगों ने सर यहाँ पर माल बेचने की कोशिश किया ये ब्लॉक डील में सर, बहुत सारे लोगों ने। और अगर आप देखो तो नाइन परसेंट गिरी के लगभग एट थर्टी के आजू बाजू ये जो है आ चुका है सर, एट थर्टी के आजू बाजू यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा सर। अब इसके बाद अगर आप देखोगे तो ये जो इतना बड़ा जो डील हुआ है इसमें, देखिए मेन मुद्दा यहाँ पर है सर। अब ये बोला जा रहा है कि नौ बज के पंद्रह मिनट पर जैसे ही मार्केट खुला 9.8 मिलियन शेयर्स बेच दिए गए, चेंज्ड हैंड बेच दिए गए सर। जैसे ही मार्केट खुला एकदम मतलब सर बेचने वाला इंसान रेडी था, एकदम खटाक से सर उन्होंने बेच दिया। कौन बेचा आपको पता है ना, अशोक सुट्टा जी ने सर यहाँ पर धड़ाक से उन्होंने बेचा। ये हर जगह आपको देखने को मिलेगा। अब सर इन्होंने जो बेचा ना वही गलत काम किया है। बेचना था बेचो ना भाई, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, मैं भी बेचूंगा तुम भी बेचो, सब बेचो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन सर यहाँ पर बेचा तो इन्होंने, लेकिन दिक्कत क्या हो गया, इन्होंने जो रेट रखा था देख सकते हो प्राइस ऑफ 838 सर, और चल कितना रहा था सर स्टॉक का प्राइस 921 के आजू बाजू चल रहा था। अब सर इन्होंने जो 838 में से यहाँ पर लिया तो इन्होंने क्या कर दिया दस दस टेन परसेंट डिस्काउंट में। कहने का मतलब है कि ये जो इन्होंने अपना स्टेक बेचा है सर वो टेन परसेंट डिस्काउंट में बेचा, करंट मार्केट प्राइस पे नहीं बेचा सर इन्होंने, करंट मार्केट प्राइस पे इन्होंने नहीं बेचा। तो और इसीलिए सर इतना बड़ा जब हिस्सेदारी 10% डिस्काउंट पे बेचा गया तो सर 10% स्टॉक गिर गया सर, क्योंकि सर 10% डिस्काउंट पे कैसे खरीदेंगे, स्टॉक गिरेगा तभी ना खरीदेंगे सर। जहां पर बोला जा रहा है कि 26.64 मिलियन शेयर देख सकते हो, बहुत बड़ी चीज़ है सर। और ख़रीदने वाला का जो नाम है, जो बायर और सेलर है, उसका नाम अभी पूरी तरीके से डिस्क्लोज नहीं किया गया है। हाँ टाइम लगेगा लेकिन ये आ जाएगा सर, नाम पता चल जाएगा आप लोगों को। और यहाँ पर इन्होंने टॉप मैनेजमेंट ने बेचा है सर, Happiest Minds प्रमोटर बोल सकते हो, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन सर, इन्होंने लगभग कितना सिक्स परसेंट स्टेक बेचा है। सिक्स परसेंट का मतलब समझ रहे हो सर आप, बहुत बड़ी चीज़ है सर। सिक्स परसेंट मतलब कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ है सर। कंपनी का सिक्स परसेंट बहुत बड़ी चीज़ होती है सर यहाँ पर।
तो अब आपको पता चल गया होगा सर, ठीक है ना, यही रीज़न था। अभी देखते हैं पिछले पाँच दिनों में, पाँच दिनों में सर स्टॉक चल रहा था इस यहाँ पर, अगर ये करंट मार्केट प्राइस पे बेचते तो सर स्टॉक इसके आजू बाजू ही रहता, लेकिन सर ये क्या था, इनको सिक्स परसेंट बेचना था, पूरी कंपनी का सिक्स परसेंट, मतलब यहाँ पर देख सकते हो ये कंपनी अभी बारह हज़ार करोड़ की है, मतलब अगर देखेंगे तो सात सौ से आठ सौ करोड़ का तो माल इनको बेचना पड़ा सर, सात सौ आठ सौ करोड़ का माल इनको यहाँ पर बेचना पड़ेगा, जो कि बहुत बड़ी चीज़ थी। तो खरीदने वाले भी तो रेडी रहते हैं, तो कोई खरीदने वाला नहीं था। तो सर इन्होंने क्या किया, डिस्काउंट दे दिया। जैसे कि सर राइट इशू लाया जाता है, राइट इशू, तो सर जो, जो पहले से स्टेक को खरीद के रखते हैं तो उनको थोड़ा बेनिफिट मिलता है, ठीक है। मतलब सौ रुपये की चीज़ उनको बोलते हैं कि भाई देखो मैं आपको एटी में दे रहा हूँ, इसके बाद मार्केट में वो हंड्रेड में ही देते हैं दूसरों को। तो यही प्रॉब्लम हुआ यहाँ। तो क्या करना चाहिए हमें, इस पर ध्यान देना चाहिए नहीं देना चाहिए, और जितने लोगों ने यहाँ पर खरीद रखा है क्या करना चाहिए। देखिए एक्सपर्ट का मानना है कि देखो ये मैनेजमेंट की तरफ से कुछ ना कुछ ऊपर नीचे होता रहता है, हमें टेम्परेरी टेंशन नहीं लेना चाहिए। तो सर देखिए ये कोई भी कर सकता है, जिनके पास अ, मतलब पावर है वो कोई भी कर सकता है। टेम्परेरी दिक्कत हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में हो सकता है कि चीज़ें सुधर जाए। अब बैंक में अगर आप देखेंगे बैंक में तो सर देखिए जैसे एक्सिस बैंक 3.5 परसेंट भागता हुआ नजर आया, आईसीआईसीआई बैंक ये भी सर 2.39 परसेंट भागता हुआ नजर आया, एचडीएफसी बैंक भी, ठीक है, एचडीएफसी लाइफ भी, टेक महिंद्रा भी अगर देखोगे तो सर ज़्यादातर आज बैंक भागते हुए ही नजर आए हैं सर, ज़्यादातर जो बैंक है आज के डेट में। बैंक निफ्टी में भी सर मजबूती दिखाती है कि हाँ बैंकों में कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है। पिछले एक सालों में सर आईसीआईसीआई बैंक ने 29 परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। इसका मतलब समझ रहे हैं सर, एफडी करने से कई गुना ज़्यादा बेस्ट रास्ता हुआ है यहाँ पर। एफडी करने से पाँच सालों में सर इसने 175 परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया, जो कि एकदम एक्सेप्टेबल और अच्छा रिटर्न है सर। एसबीआई की बात ही क्या करना सर, एसबीआई तो ऐसे भी अगर देखोगे तो सर लगभग ये पिछले छः महीने में भी थर्टी परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया, छः महीने में ही सर। एक सालों में तो इन्होंने पचास परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया, पाँच सालों में तो सर वन थर्टी थ्री परसेंट तक का। तो लॉन्ग टर्म में एसबीआई स्लो है, लेकिन शॉर्ट टर्म में ये कुछ ज़्यादा ही भागता हुआ नजर आ रहा। तो अगर आप देखोगे तो एफडी से ज़्यादा लगभग बैंक ही ज़्यादा रिटर्न निकाल के दे रहे हैं। तो जैसे कि अगर देखोगे तो अप्रैल में एक डेटा था, अप्रैल में बोला गया था कि सर बैंक जो है वो मतलब फेवरेबल क्रेडिट यहाँ देख सकते हो इन्वायरमेंट देखने को मिला सर प्रेजेंट में। मतलब कहने का मतलब है गवर्नमेंट इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च कर रही है, तो सर खर्च करते हुए सरकार ने बोला कि भाई देखो ये रोड, ये ब्रिज मुझे बनाना है, ये ब्रिज मुझे बना कर दो। अब सर जब ये ब्रिज बनाया जाना तो सर मान लेते हैं सौ करोड़ का है सर, तो सौ करोड़ सर जो है उसको डायरेक्ट नहीं दिया जाता है सर, जब वो ब्रिज बना कर देता है तो उसको सर बिल दिया जाता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है सर इसके पास भी सौ करोड़ रहेगा नहीं तो ये बैंक से ज़्यादा लोन लेता है। तो देश के अंदर जितना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा तो इसमें सर बैंकों को बहुत ज़्यादा फायदा होता होता हुआ नजर आएगा। और अभी देखिए अभी ये सारे बैंक वाले जो स्टॉक्स और ज़्यादा भाग रहे हैं, क्योंकि सर बोला जा रहा है कि आने वाले छः महीने के अंदर ही जो इंटरेस्ट रेट कट कर सकते हैं, तो लोन का जो इंटरेस्ट होता है ना सर वो कम हो जाएगा, और जब कम हो जाएगा ना तो सर लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेना स्टार्ट कर देंगे।
और जब लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेंगे तो सर फिर क्या होगा कि मतलब बैंकों को बेनिफिट देखने को मिल जाएगा सर। अभी देखो जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, तो जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो सर जो बैंक का लोन होता है वो भी महंगा हो जाता है सर, आपका रेट भी बढ़ जाता है। लेकिन अगर इंटरेस्ट रेट कट जाता है, नीचे की ओर आ जाता है, तो सर आपका लोन भी सस्ता हो जाता है। सात दिन पहले ही सर ये खबर आई है कि लगभग इंटरेस्ट रेट कट होता है तो एक ऐसे स्टॉक मार्केट में इम्पैक्ट करता है और इसका सीधा फ़ायदा जो है बैंकों को देखने को मिलता है। तो आपका जो भी फेवरेट बैंक रहेगा आप होल्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये सारी चीज़ें सर कंटिन्यू लगता है कि अभी चलता हुआ ही नज़र आएगा जब तक इंटरेस्ट रेट ना कट हो जाए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका demat account बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह लगता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।